श्रोताओं, मैं प्रोफेसर रजनी रंजन सिंह आज कोर्स कोड 501 के अंतर्गत अकादमिक सहयोग तंत्र एवं शिक्षक सशक्तिकरण विषय वस्तु पर मैं आपसे बात करूँगा। श्रोताओं, जैसा कि आप जानते हैं कि एक अच्छा अध्यापक दीपक की तरह खुद जलकर दूसरों को एक शाश्वत व आत्मिक प्रकाश देकर अनंत काल को प्रभावित करता है। कहा जाता है कि शिक्षक को समाज का नायक होना चाहिए और शिक्षक सभी पेशों का जनक है, चाहे वो डॉक्टर का पेशा हो, चाहे वो इंजीनियर का पेशा हो, चाहे भी किसी भी तरह का पेशा हो, शिक्षक सभी पेशों का जनक है। वाकई एक समाज का स्तर उतना ही ऊँचा होगा जितना उस समाज के शिक्षक का स्तर है। यदि समाज के स्तर को ऊँचा उठाना है तो निश्चित रूप से शिक्षक के स्तर को ऊँचा उठाना होगा। यदि देखा जाए तो उन्नत शिक्षक उन्नत समाज का निर्माता है, सशक्त शिक्षक, सशक्त व्यक्ति, सशक्त समाज एवं सशक्त राष्ट्र, ये सभी आपस में अंतर संबंधित है। आज हम शिक्षक सशक्तिकरण के बारे में जो बात करेंगे उसमें सबसे पहले ये जानना आवश्यक है कि सशक्तिकरण का क्या तात्पर्य है। ऑक्सफोर्ड शब्दकोश के अनुसार सशक्तिकरण का तात्पर्य अपने जीवन को नियंत्रित करने एवं अपने अधिकारों की रक्षा करने में अपेक्षाकृत अधिक दृढ़ एवं आत्मविश्वासी होने से है। The process of becoming stronger and more confident, especially in controlling one's life and claiming one's rights. शिक्षक और शिक्षक सशक्तिकरण। जब तक शिक्षक सशक्त नहीं होगा तब तक एक राष्ट्र सशक्त नहीं हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि यदि राष्ट्र की सशक्तिकरण करनी है तो शिक्षक की सशक्तिकरण करना बहुत ही आवश्यक। सशक्त शिक्षक गुणवत्तापरक शिक्षा के लिए उत्प्रेरक का कार्य करता है, अर्थात कि यदि शिक्षक सशक्त होगा तो राष्ट्र भी सशक्त होगा। एवं गुणवत्तापूर्व शिक्षा के बगैर एक समृद्ध एवं समावेशी समाज व राष्ट्र की संकल्पना नहीं की जा सकती है। शिक्षक सशक्तिकरण की अवधारणा को निम्नलिखित अवयवों के परिप्रेक्ष्य में समझा जा सकता है। सभी पेशों की तुलना में अध्यापन कार्य की सर्वोत्कृष्टता को स्थापन करना और उसे व्यावसायिक सशक्तिकरण का रूप देना, साथ ही साथ शिक्षकों के आत्मिक या उनका मनोवैज्ञानिक सशक्तिकरण करना। अर्थात एक शिक्षक को मनोवैज्ञानिक रूप से सशक्त होना पड़ेगा कि मैं जिस पेशा में हूँ वो पेशा सर्वोत्कृष्ट पेशा है। एक शिक्षक को केवल मनोवैज्ञानिक रूप से ही सशक्त होने की जरूरत नहीं है, बल्कि समाज के लोगों को भी ये मानना होगा कि ये जो अध्यापन जो कार्य है ये सर्वोत्कृष्ट कार्य है, क्योंकि समाज के सदस्यों को समाजीकरण करने का कार्य जो है एक अध्यापक भलीभांति करता है। इसीलिए एक शिक्षक का सामाजिक सशक्तिकरण भी होना बहुत ही आवश्यक है। सामाजिक सशक्तिकरण के साथ-साथ आर्थिक सशक्तिकरण भी एक महत्वपूर्ण पहलू है। जब तक एक शिक्षक आर्थिक रूप से सशक्त नहीं होगा तब तक वो अपने पेशे के साथ जुड़ नहीं पाएगा। तो वह जुड़ाव के लिए उसे आर्थिक सशक्तिकरण का होना बहुत आवश्यक है। शिक्षक सशक्तिकरण के क्षेत्र में तकनीकी का भी बहुत बड़ा रोल है। तकनीकी के आ जाने से, टेक्नोलॉजी के आ जाने से, साइंस के आ जाने से कम से कम समय में हम अधिक से अधिक लोगों तक पहुँच सकते हैं। तो एक शिक्षक को जितनी भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हैं।
जिसका उपयोग, जिसका अनुप्रयोग वो शिक्षण अधिगम के क्षेत्र में कर सकता है, तो उसे जानना चाहिए। इसीलिए एक शिक्षक को तकनीकी रूप से सशक्त होना आवश्यक है और साथ ही साथ एक शिक्षक को आध्यात्मिक व सर्वांगीण सशक्तिकरण की ओर भी प्रयास करना चाहिए। जब तक एक शिक्षक अपना सर्वांगीण विकास नहीं करेगा, तब तक वो विद्यार्थियों का सर्वांगीण विकास नहीं कर पाएगा, क्योंकि कहा जाता है कि जैसा शिक्षक वैसा ही छात्र। जब तक एक विद्यार्थी को हम जब एजुकेट करते हैं, जब हम उसे पढ़ाते हैं, जब हम अध्यापन का कार्य करते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है कि हम किस तरीके के शिक्षक हैं। तो शिक्षक को आचारवान होना चाहिए, अपने आचार के माध्यम से वह विद्यार्थियों को वो शिक्षित करे। सवाल ये उठता है कि शिक्षक का सशक्तिकरण क्यों? शिक्षक यदि सशक्त नहीं होगा तो क्या हो जाएगा? तो यदि बात किया जाए तो जो सबसे महत्वपूर्ण पहलू है कि यदि शिक्षक सशक्त होगा तो वो सीखने की प्रक्रिया को बहुत प्रभावशाली बनाएगा और सीखना जितना अधिक होगा हमारे विद्यार्थी भी उतने सशक्त होंगे। शिक्षण पेशे में यदि देखा जाए तो आजकल मेधावी शिक्षक या मेधावी विद्यार्थी इस पेशा को चुनने में हिचकते हैं। इसीलिए शिक्षण पेशे को सर्वोत्कृष्ट बनाने के लिए हमें मेधावी शिक्षकों को आकर्षित करना होगा, ताकि यदि शिक्षक मेधावी होगा तो वो समाज भी मेधावी होगा, विद्यार्थी भी मेधावी होगा। साथ ही साथ पेशेवर अक्रियाशीलता बढ़ती जाती है। मीन्स क्या कि हम यदि किसी एक पेशे में यदि हम एंजॉय नहीं करते हैं, यदि हमारा मन नहीं लगता है, तो हम अक्रियाशील फील करते हैं और लगता है कि इस पेशा को हमें छोड़ देना चाहिए, इस व्यवसाय को छोड़ देना चाहिए, इस मिशन को छोड़ देना चाहिए। तो एक सशक्त शिक्षक अपने पेशेवर प्रक्रिया में वो क्रियाशील होगा। शिक्षकों को पेशे से पलायन को रोकने के लिए शिक्षक का सशक्तिकरण बहुत आवश्यक है। शिक्षकों के कल्याण के लिए भी, विद्यार्थियों के कल्याण के लिए भी, विद्यालय की कार्य संस्कृति में सकारात्मक परिवर्तन के लिए, शिक्षकों एवं विद्यार्थियों के अधिकारों की रक्षा के लिए, अकादमिक संस्कृति के विकास के लिए, विद्यार्थियों की अभिगम्यता बढ़ाने के लिए, विद्यार्थियों में सामाजिक राष्ट्रीय मूल्यों के विकास के लिए, राष्ट्र निर्माण के लिए शिक्षक का सशक्तिकरण बहुत आवश्यक है। जैसा कि मैंने पूर्व में भी कहा था कि एक सशक्त राष्ट्र का निर्माण एक सशक्त शिक्षक ही कर सकता है। तो जब राष्ट्र को सशक्त बनाना हो तो हमें शिक्षक को सशक्त बनाना ही होगा। अब सवाल ये उठता है कि शिक्षक को सशक्तिकरण के लिए हमें क्या-क्या प्रयास किए जाने चाहिए, कौन-कौन सी क्रियाओं को आयोजित करना चाहिए। तो बहुत सारे तरीके हैं। सबसे पहले जो हमारे देश में बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं जो शिक्षक को प्रशिक्षित करने का कार्य करती है। उस प्रशिक्षण कार्यक्रम में कुछ कार्यक्रम ऐसे हैं जो सेवा पूर्व दिए जाते हैं, जिसमें हम ये छांटने का प्रयास करते हैं कि कौन शिक्षक बनने लायक है, यानी कि हम पात्रता परीक्षण कर लेते हैं और पात्रता परीक्षण के बाद हम ये निर्णय लेते हैं कि किन्हें शिक्षक बनना चाहिए और किनको इस पेशा में नहीं आना चाहिए। मीन्स क्या कि जब भी हम सेवा पूर्व प्रशिक्षण की नियोजन करें, योजना बनाएं, तो हमारे लिए आवश्यक हो जाता है कि उस परीक्षण कार्यक्रम की गुणवत्ता को बढ़ाया जाए, क्योंकि प्रशिक्षण कार्यक्रम जितना गुणवत्ता परक होगा उतना ही शिक्षक सशक्तिकरण की प्रक्रिया पूरी की जा सकेगी। साथ ही साथ जब एक, जब सेवा पूर्व प्रशिक्षण समाप्त हो जाता है तो एक शिक्षक जो अध्यापन कार्य करता है तो उसके लिए वो बहुत सारे प्रतियोगी परीक्षाओं को देता है, जैसे केंद्रीय विद्यालय, जैसे राज्य के बहुत सारे विद्यालयों में वो शिक्षक बनने का प्रयास करता है। और यदि वो शिक्षक बन जाता है तो शिक्षक बनना केवल ऐसा नहीं है कि वो एक लघुकालीन कार्य है। जब वो एक अध्यापक बन जाता है, शिक्षक बन जाता है, तो उसे अपने प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी को बढ़ाने के लिए, अपने व्यावसायिक दक्षता को बढ़ाने के लिए सेवाकालीन प्रशिक्षण लेने की आवश्यकता होती है। मीन्स क्या कि यदि शिक्षक को सशक्त बनाना है तो सेवाकालीन प्रशिक्षण भी किया जाना चाहिए। साथ ही साथ आज सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का युग है। हम जितना ही सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का प्रयोग करेंगे, उतना ही शिक्षक सशक्तिकरण की प्रक्रिया को प्रभावशाली तरीके से उपयोग में लाया जा सकता है। मानवाधिकारों के प्रति जागरूकता, नवाचार एवं अनुसंधान को प्रोत्साहन देकर हम शिक्षक को सशक्त बना सकते हैं। आजकल देखा जाता है कि शिक्षक के अंतर्गत पेशेवर जो विकास की जो संकल्पनाएँ हैं वो क्षीण होती जा रही हैं। इसीलिए शिक्षक को पहचाना होगा कि हम शिक्षक हैं, समाज के हम सबसे गोल्डन सिटीजन हैं, हम समाज के सबसे बड़े उत्प्रेरक हैं। शिक्षक को अपने, अपनी पहचान करनी होगी। इसलिए शिक्षक के पेशेवर का विकास बहुत आवश्यक है और इसके लिए शिक्षक को समय-समय पर प्रोन्नति भी देना होगा, क्योंकि जब तक एक शिक्षक प्रोन्नत नहीं होगा अपने व्यवसाय में, तब तक वो सशक्त नहीं हो सकता है। और कहा जाता है कि जब भी हम कोई कार्य करते हैं तो उसमें आध्यात्मिक प्रवृत्ति तो होती है कार्य करने की, लेकिन आर्थिक प्रवृत्ति भी होती है। तो वेतन एवं भत्ते भी एक सम्मानजनक होना चाहिए, जिससे मेधावी से मेधावी विद्यार्थी इस प्रोफेशन को चुने, ताकि एक सशक्त समाज का निर्माण हो। शिक्षक सशक्तिकरण हेतु कॉन्फ्रेंस, सेमिनार, वर्कशॉप का आयोजन किया जा सकता है कि ताकि लाइफ लॉन्ग लर्निंग का जो कॉन्सेप्ट है, जीवन पर्यंत जो सीखने का जो संप्रत्यय है, उसकी संकल्पना को पूरी की जा सके। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी पेशे में एसोसिएशन का होना बहुत ज़रूरी है, तो शिक्षक एसोसिएशन को भी समृद्ध बनाने की ज़रूरत है कि ताकि शिक्षक एसोसिएशन के माध्यम से विभिन्न कार्यक्रम करवाए जाएं कि ताकि शिक्षक अपने पेशेवर कौशल को वो बढ़ा सके। साथ ही साथ हम देखते हैं कि एक संस्कृति के शिक्षक को दूसरी संस्कृति में जाना चाहिए कि ताकि हमें बहुसंस्कृति या बहुलवादी संस्कृति के का जो कॉन्सेप्ट है, जो भारतीय संस्कृति की सबसे बड़ी खूबसूरती है कि हम बहुसंस्कृतिवादी परंपरा में विश्वास करते हैं, हमारी संस्कृति बहुसंस्कृति है। तो शिक्षक विनिमय का कार्यक्रम होना चाहिए कि जिसमें एक विद्यालय से एक संस्कृति के शिक्षक दूसरे संस्कृति में जाएं और उन संस्कृति को वो सीखें और अपने विद्यालय में आकर के फिर उन संस्कृति के बारे में आदर, डिग्निटी और रेस्पेक्ट के भाव से अपने बच्चों को बताएं, अपने विद्यार्थियों को बताएं कि ताकि कि एक जो लोकतांत्रिक समाज का निर्माण हो सके, समाजवेशी समाज का निर्माण हो सके। विभिन्न विषयानुसार शिक्षक समूह भी होने चाहिए, जैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ में भी और बाकी कंट्रीज़ में भी आप देखेंगे कि जितने भी शिक्षक के, चाहे वो मैथमेटिक्स का शिक्षक हो उनका अलग एसोसिएशन है, फिजिक्स के शिक्षक हैं उनका अलग एसोसिएशन है, मनोविज्ञान के शिक्षक हैं उनका अलग एसोसिएशन है। मीन्स क्या कि जितने विषय का समूह है, उन समूह में जितने भी शिक्षक हैं उनका एक अलग से समूह बने कि ताकि उसके अंतर्गत वो अपने विषय के अंतर्गत वो नए नए शोध से अवगत हो पाएँ और अपने विद्यार्थियों में एक सृजनशीलता का विकास भी कर सकें। साथ ही साथ शिक्षक सशक्तिकरण के लिए शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में माता पिता व समुदाय की भागीदारी बहुत आवश्यक है। समुदाय की भागीदारी जितनी अधिक होगी, उतनी ही अधिक समाज आगे की ओर बढ़ेगा। शिक्षकों के निष्पादन का सावधिक आकलन बहुत ज़रूरी है एवं सकारात्मक फीडबैक भी बहुत आवश्यक है। शिक्षक सशक्तिकरण हेतु निष्पादन आधारित अतिरिक्त पुनर्बलन मीन्स क्या कि जो शिक्षक अच्छा कार्य कर रहे हैं उसको एक अच्छा फीडबैक, उसको अच्छा एक पुनर्बलन मिले कि ताकि अच्छे कार्य करने वालों को ये लगे कि अच्छे कार्य के बदले रिवॉर्ड दिया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है। वो पुरस्कार का स्वरूप चाहे भौतिक हो चाहे अभौतिक हो, लेकिन पुनर्बलन मिलना चाहिए। हम जानते हैं कि पुनर्बलन एक अच्छे व्यवहार को प्रेरित करने के लिए बहुत आवश्यक होता है। साथ ही साथ शिक्षकों के व्यवहार के मानदंड का निर्धारण होना आवश्यक है कि एक शिक्षक का क्या कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, उनके व्यवहार का मानदंड क्या होना चाहिए, क्योंकि यदि हम चाहते हैं कि एक समाज एक आदर्श बने तो शिक्षकों के व्यवहार का भी मानदंड होना चाहिए कि ताकि उसी दायरे में शिक्षक अपना व्यवहार कर सके और एक अच्छे आदर्श समाज का निर्माण कर सके। शिक्षकों के लिए अनिवार्य क्षमता का विकास, लघु अवधि कार्यक्रम भी इस ओर एक सकारात्मक प्रयास होगा। शिक्षकों में शोध अभिक्षमता का विकास एवं गुणवत्ता परक शिक्षा हेतु शोध कार्य के संपादन हेतु प्रशिक्षण भी बहुत आवश्यक है। इस तरह यदि देखा जाए तो शिक्षक सशक्तिकरण को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक हो सकते हैं। राष्ट्र की विभिन्न शैक्षिक नीतियाँ, विद्यालय प्रबंधन एवं नेतृत्व, संगठनात्मक संस्कृति, संगठनात्मक वातावरण, शिक्षकों को दिए जा रहे वेतन एवं भत्ते, शिक्षकों को दिए जा रहे पेशेवर विकास के अवसर, ये सभी शिक्षक सशक्तिकरण को प्रभावित करने वाले कारक हो सकते हैं। अतः हम ये देख सकते हैं कि एक शिक्षक को सशक्त यदि बनाना है तो हमें पूरी प्रक्रिया को, पूरी अकादमिक प्रणाली को हमें सशक्त बनाना पड़ेगा और एक सशक्त शिक्षक ही एक सशक्त समाज का निर्माण कर सकता है।